हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल और आप सब कैसे हैं आसा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे आज मैं आपके शेर करने वाली हूँ पीजा की रेसेपी यह पनीर मकनी पीजा बनाया है मैंने होम मेट पीजा देखो कितना टेस्टी और कितना डिलिशेस बनके रे मेट डाल रही हूँ ए तू कप थ्रीकप हाफ कब आप कौनटाटी के साब से ज्यादा या कम कर सकते हैं ये वन टीसपूर मैंने गार्लिक पावडर डाला है इसकी जगे आप फ्रेस गार्लिक भी चॉप करके डाल सकते हैं ये टीलियन सेजनिंग है पिजा सीजनिंग भी ब यह 1 TSP डाली है और 2 TSP मैंने ओल डाला है और यह इस्ट का पाउडर है वो डाला है ओनलाइन एजिली मिल जाता है या फिर आप बेकरी सौप से भी ले सकते हैं वहाँ पे भी मिल जाता है एजिली अब यह मिक्स करेंगे अच्छे से और दीरे-दीरे करके वाटर एड़ करेंगे विदाउट इस्ट की भी पीजा की रेसेपी भी मेरे चैनल पर है आप जाके देख सकते हैं कि विदाउट इस्ट कैसे पीजा का बेस बनाते है तो दीरे-दीरे करके वाटर एड़ करेंगे मीडियम टाइप का हमें आटा कूट के रेडी करना है दो को रेडी करना है इस ताइट से आप देख सकते हैं ना ज्यादा टाइट हो ना ज्यादा लूज हो ऑपन टीस्पून मैंने ओल डाला है और मसल की चिकना करके उसको हम वन आवर के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे तब तक हम ग्रेवी की तैयारी कर देते हैं बनाने की तो यहां मैंने वन टीस्पून कस्मीरी टैचली पावडर लिया है जिससे इसमें कलर बहुत अच्छा है ग्रेवी में और वन टीस्पून सॉल्ट सॉल्ट का आप धियान रखे हैं क्यांकि हमने पिजा की बेस में भी सॉल्ट ढाला है वन टीस्पून धनिया पावडर और तू टीस्पून मैंने कसूरी मैथी डाली है इसमें फिलेवर बहुत अच्छा रखता है कसूरी मैथी का और यह मैदा है वन टीस्पून, वन बोर टीस्पून, तो तू टीस्पून मैंने मैदा डाली है, और तू टीस्पून मैंने वाटर यूज़ किया है, ताकि हमारे मसाली जलेना, तो पहले से हम वाटर डालेंगे, तो मसाली हमारे पैन में जलेंगे नहीं, हमें ज्यादा पतला नहीं करना है बस इस तरह का चाहिए आप देख तकते हैं वीडियो में तो मैंने रजसाइए फेन को गरम होने देंगे आखे लिए फिर हम इसमें जो मारे मसाली का रेडि किया है वो डाल दूझा आ गैस कोfish हम बेखाला पर दूस तो मारे मशाली जिल जाएंगे यह आप थियान रखें अच्हें तो अच्छे से मिक्स करेंगे तो आप भी सकते हैं यह ओली जो है द्रिलीज हो रहा है तेभी में से तो यह मैंने टू टमेटोज लिये थे इसको मैंने मिक्सी में पीस लिया है अच्छे से इसका पेस्ट बना लिया है और फिर हम इसको इसमें डाल देंगे मिक्स करेंगे तो यह मैंने खुवा लिया है तूटी स्पून इसकी जगह आप फ्रेस क्रीम भी ले सकते हैं या घर पे मलाई होती है तो वह भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि हमें क्रीमी टेक्चर लेके आना है ग्रेवी में क्योंकि हम पनीर मक्री ग्रेवी बना रहे हैं तो इसमें इसका बहुत अच्छा टेस्ट आएगा तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो प्लीज सब्सक्राइब करें लाइक करें मेरी रेसेपी को और जहाँ से ज़्यादा शेयर करें और वैल आइकोन को जुरूर प्रेस करें तो मेरे आप आने वाली वीडियो का नॉटिफिकेशन मिलता रहेगा तो step बाइ step मेरे रेसेपी को फॉलो करें यह वन टीस्पून मैंने टमेटो केचप डाला है टमेटो सॉंस्च होता है और वन बहो टीस्पून मैंने टमेटो केचप डाला है तो वीडियो को एंड तक देखें तो आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा कि रेसिपी किस तरह से बनानी है step by step इस तरह से फॉलो करेंगे तो आपकी भी रेसिपी पीजा की बहुत अच्छी बनके रेडी होगी तो इस तरह से हम चलाएंगे जब तक ग्रेवी में से ओईल एलीज नहीं हो जाएगा तब तक हम इसको पकाएंगे slow gas पर और यहां मैंने grate की हुआ पनीर लिया है 4 टेबल स्पून इसको भी mix कर लेंगे अच्छे से तो पनीर मक्नी पिज़ा बना रहे हैं तो ग्रेवी में अगर हमें ऐसे डाल देंगे इसको पनीर को तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा ग्रेवी का तो इस तरह से mix कर लेंगे बहुत ही तेस्टी पिज़ा बनके रेडी होता है इस तरह से mix करने के बाद हम इसको तू मेंट के लिए पकाएंगे और आप देख सकते हैं यह रेड रेड स्पॉर्स दिख रहा है ना इस तो इसका मतला हमारी ग्रेवी बनके रेडी है एक और पैन रखेंगे उसमें 1 टी स्पून मैंने ओइल डाला है और 1 टी स्पून हल्दी पाउडर इसको चलाएंगे और यह पनीर डाला है मैंने चोटी चोटी पीस कर लिए हैं पनीर के और इसको हम गोल्डन बना होने तक पकाएंगे पनीर के ज़से पी आप मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं लिंक में डाल दूंगी तो आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है पनीर पे अच्छे से इस तरह का हमें चाहिए अब जो डो बनाके हमने रेडी किया था वो मैंने चेक कर रही हूँ अब आप देख सकते हैं कितना फ्लफी हो गया है यह दो बहुत ही पर्फेक्ट जैसा हमें चाहिए वैसा डो बनके रेडी है हमारा अब हम पिज़ा बनाने कुरू करते हैं पिज़ा का बेस तो मैं एक लार्ज पिज़ा बना रही हूँ एक स्मॉल साइस का पिज़ा बना रही हूँ तो टू पार्ट में डिवाइड कर लेंगे इसको पहले अच्छे से मिसल मसल के इसको चिकना कर लेंगे हम तो इस तरह से हम मसलेंगे अच्छे से और फिर इसको हम तू पार्ट में डिवाइड कर लेंगे तो एक स्मॉल और एक लार्ज अब नीचे मैदा फैलाएंगे जिससे जो हम बेस बना रहे हूँ चिपके ना तो इस तरह से आप देख सकते हैं हास्ते थोड़ा थोड़ा करके फैलाएंगे और फिर बेलन की हल्स से हम इसको रोल करेंगे तो आप जैसा पतला मोटा आप जैसा लाइक करते हैं वैसा बना सकते हैं तो इस तरह से बेल के रेडी कर लेंगे हम तो अपक की हल्स से हम इस तरह से इसमें होल कर लेंगे जैसे यह बेस हमारा फूल लेना अब देख सकते हैं अच्छे से कर लें और यह बटर डालाएं मैंने और अच्छे से फैला लेंगे हम जिस तरह से हमारा पीजा चिप केगा नहीं और जो हमने ग्रेवी बना के रेडी करी थी वह हम इस पर विजा बेस पर फैलाएंगे अगर आप फस्टाइम पीजा बना रहे हैं तो जो मैंने पैन रेडी किया है उसमें ही आप यह बेस को फैलाएं और फिर इसमें यह टॉपिंग लगाएं सब्सक्री लगाएं क्योंकि इसको उठाने में थोड़ा दिक्कत आता है तो आप उसी में बनाएं बेस को और साइट टॉपिंग लगाएं और इसी पर बेक कर निकले छोड़ें और यह मैंने मौज़ोला चीज लिया है इसको भी अच्छे हम पिला लेंगे इसको मैंने ग्रेट कर लिया है आप चीज अ और यह मैंने तीन कलर की सिलना मिल्च पेपल पेपर और यह सब लिये हैं मैंने और यह हमने पनीर प्राई किया था वो भी हम इससे अच्छे तरह से लगा देंगे क्योंकि पनीर मकी पीज़ा बना रहे हैं तो पनीर तो अच्छे से जाएगा ही तो इस तरह से सब रेडी कर लेंगे और जो चीज थोड़ा सा और उपर से डाल देंगे तो पैन को हमने गरम कर लिया है पहले और इस पे हम पिज़ा डाल देंगे इसको बिल्कुल स्लो गैस पे अच्छे से पकाएंगे गैस को हम बिल्कुल स्लो रखेंगे और 20 मिन्स तक हम इसको पकाएंगे 20 के बाद हम चेक करेंगे फिर इसको आप देख सकते हैं जो लाट साइस का ई पीजा बनाया है मैंने मार्ट स्था इसका मैंने बताया था पहले भी तो यह भी मैंने रेटी करके सबस्तिक आप बिल्ग हो रहे हैंग अब बीच में मैंने 20 मेंट के बाद चेक किया है तो इस तरह से चेक करेंगे अभी चीज भी अच्छे से मैड नहीं हुआ है और अभी पिज़ा भी हमारा भी अच्छे से बेक नहीं हुआ है थोड़ा सा टाइम लगेगा तो 10 मिर्स के लिए और ढ़के इसको पकाएंगे तो यह पर्फेक्ट पके रेडी है आप देख सकते हैं दोनों पिज़ा किल्कुल मस्ट क्रिस्पी और यमी बनके रेडी हुए हैं आप देख सकते हैं तो आपको dip करके दिखाते हूं यह स्मॉल साइज का और यह लाइड साइज के स्धिर लिए रेडी हों यह ब 추가 है तो सकते हैं कितना सॉत और फ्लफी हमारा पीज़ा बनके रेडी हुआ है दिखने में ही इतना अच्छा लग रहा है, खाने में तो यह और भी टेस्टी है, तो आप रेसिपी को जरूर ट्राइ करें, आपको बहुत पसंद आने वाली है, यह रेसिपी की तो आल टाइम फेवरेट होती है यह, तो आप जरूर ट्राइ करें, आप देख सकते हैं कितना प्लफी मार्केट से भी जाता अच्छा पीजा बनके रेडी हो आए घर पे तो आप जरूर ट्राइए करें विजते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए